जितनी जमीनें उनके पास दी है उसकी उतनी ही जमीनें हमें भी चाहिए। वो जमीनें उनकी नहीं है, उनके बाप दादाओं की नहीं है।
हमें बंटना नहीं है, सब सनातनियों को एक एकजुट होकर रहना है। अगर एकजुट नहीं हुए तो आगे हमारा परिणाम गलत होगा। जो हमारे जो गरीब भाई बहन हैं, जो पैसे की तंगी के कारण अपना धर्म परिवर्तन कर देते हैं, वो सनातन बोर्ड गठन होने के बाद उसका जो पैसा आएगा उसका हम उस तरीके से इस्तेमाल करेंगे।
वक्फ बोर्ड है तो हमारा सनातन बोर्ड का भी गठन होना चाहिए।
मेरा नाम है मधुगिरी मोदी। मैं दो हज़ार चौदह से सारे देश भर के मिशन हिंदू दो हज़ार उनतीस हिंदू राष्ट्र करके अभियान चालू किया है।
मथुरा तो हमारा ही मंदिर था, वो तो किसी कारण उन अधर्मियों ने कब्जा कर लिया था, वो हम लेके वापसी रहेंगे। वो हमें चाहिए, किसी भी कीमत पे चाहिए, वो सनातन बोर्ड का हिस्सा है।
आंख पर पट्टी बांध कर कहती है कि संसद हमारा, भारत हमारा, भारत के बच्चे हमारे और भारत का जितना भूमि है सब हमारे, तो हम कहाँ चले गए? पाकिस्तान किसका है?
हिंदू तुम्हें यह समझना होगा कि कोई कौन तुम्हारे भला करना चाहता है और कौन तुम्हारा बुरा करना चाहता है। ये जो तुम सेकुलर की मानसिकता पाल रहे हो ना, ये सेकुलर की मानसिकता तुम्हें मिटा के रख देगी।
ये शुक्र है मोदी और Yogi का, मैं किसी पार्टी को नहीं मानता, अपने धर्म को मानता हूँ। ये तो Yogi बाबा का है तो जी रहे हैं ना, से तो मुसलमान माँ बहन को घर से उठा ले जाते। ठीक है, मैं भाई फाइव स्टार होटल में काम करता हूँ, लीला पैलेस में मैं काम करता हूँ, वहाँ पे टीका लगाना अलाउड नहीं है। वो एक मुसलमानी लेडी जो होती है ना, औरत जो काम करती है, वो बुर्का पहन के काम कर सकती है, हम अलाउड नहीं है।
नमस्कार, N M F news देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ Abhishek कुमार। हम इस वक्त विराट सनातन धर्म संसद जहां लगना है उसी जगह पे मौजूद है, जो इस वक्त devkinandan thakur ji के नेतृत्व में ये यहां पे आयोजन हो रहा है। हमारे पीछे आप देख सकते हैं किस तरीके से सनातनियों की भीड़ आपको दिखाई देगी, जो यहाँ तरह तरह के नारों के साथ यहाँ पे नारे लगा रहे हैं। और आप देख सकते हैं कि यहाँ जो है सनातन को मजबूत करने की बातें हो रही है। आइए इन लोगों से बातचीत करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं आखिर इस सनातन धर्म संसद में यहाँ पे ये लोग क्यों पहुंचे हैं। सर, क्या नाम हुआ आपका?
आशीष रामस्य शुक्ला।
धर्म संसद में आने का आपका मकसद क्या है?
वक्फ बोर्ड जिस हिसाब से अपने पांव पसार रहा है उसको समाप्त करे गवर्नमेंट और सनातन बोर्ड का गठन करे। यही हम जी जी जितनी जमीनें उनके पास दी है उसकी उतनी ही जमीनें हमें भी चाहिए।
सनातन धर्म बोर्ड का गठन हो।
वो जमीनें उनकी नहीं है, उनके बाप दादाओं की नहीं है। जब देश में विभाजन हुआ, जब यहाँ से वहाँ आधे उधर चले गए, तो इनको यहाँ, इनके पास यहाँ का कुछ भी नहीं है। सब हमारे धर्म का है, हमारे सनातन धर्मियों का है सबका। ये हमारा ही जमीन जमीन हड़प रहे हैं ये लोग। आज मंदिर पर कब्जा कर रहे हैं, कल के हमारे घरों घरों पर भी कब्जा कर ही रहे हैं, लेकिन कोई भी व्यक्ति बोलने के लिए तैयार नहीं हो रहा है। आज
हाथों में आप बैनर देख सकते हैं, अत्याचारों से अब भागेगा नहीं हिंदू, हर समस्या से मजबूती से लड़ेगा हिंदू, एक है तो सेफ है। बाबा जी ने नारा दिया था योगी आदित्यनाथ, ये कई जगह देखा गया इस नारे का लोग विरोध भी कर रहे हैं। कैसे देख रहे हैं ये नारा, एक है तो सेफ है, बटेंगे तो कटेंगे?
सर अब हमें बटना नहीं है, सब सनातनियों को एक एकजुट होकर रहना है। अगर एकजुट नहीं हुए तो आगे हमारा परिणाम गलत होगा। अब भी हमारे ऐसे सनातनी हैं जो हमारी बात नहीं मानते। अब भी अब हमारे को सनातन बोर्ड का गठन कराना है, हमारे को जो हमारी संस्कृति है उसे आगे बढ़ाना है। हमारे जो गुरुकुल खत्म कर दिए गए थे उन गुरुकुलों को आगे बढ़ाना है। जो हमारे जो गरीब भाई बहन हैं जो पैसे की तंगी के कारण अपना धर्म परिवर्तन कर देते हैं, वो सनातन बोर्ड गठन होने के बाद उसका जो पैसा आएगा उसका हम उस तरीके से इस्तेमाल करेंगे जो हमारा सनातन बोर्ड आगे बढ़ सके। इसलिए हमें इसलिए अपना सनातन बोर्ड का गठन कराना है। ये
पीछे हमें एक बोर्ड भी देख रहा है, दिख रहा है, अयोध्या तो बस झांकी है, काशी मथुरा बाकी है। क्या लग रहा है अब इसके बाद मथुरा की लड़ाई लड़ना है हिंदुओं?
आ, सर जी, मथुरा तो हमारा ही मंदिर था, वो तो किसी कारण उन अधर्मियों ने कब्जा कर लिया था, वो हम लेके वापसी रहेंगे। वो हमें चाहिए, किसी भी कीमत पे चाहिए। वो सनातन बोर्ड का हिस्सा है। सनातन बोर्ड का गठन कराना हमारे को जरूरी है, क्योंकि सनातन बोर्ड का गठन होगा जब ही हिंदू और आगे बढ़ पाएगा और सनातनी आगे बढ़ पाएगा। जय श्री राम।
कहाँ से आए सर आप लोग? विजयनगर एम्पायर का आपने ये पहन रखा है, कहाँ से?
मैं कर्नाटक से आया, मेरा नाम है मधुगिरी मोदी। मैं दो हज़ार चौदह से सारे देश भर के मिशन हिंदू दो हज़ार उनतीस हिंदू राष्ट्र करके अभियान चालू किया है। सारे जितना भी कांग्रेसों ने एंटी हिंदू लॉज पास किया था, Places of Worship Act, National Commission for Minorities Act, Waqf Board Act, तीनों की तीन तुरंत खत्म करना चाहिए। और जो मुसलमानों ने सेवेंथ सेंचुरी में भारत में आया, पहली बार सनातियों ने उनको मस्जिद बनने के लिए केरल में जगह दिया। वो पहला जो मस्जिद है वो भी हमारा सनातनी का हस्ती है। सारे भारत के जितना भी है, एक एक इंच जमीन भी मुसलमानों का नहीं है, सारे हिंदुओं का है, सब सनातन।
सनातन धर्म बोर्ड बनाने की क्या लगता है आवश्यकता हो गई है देश में?
बिल्कुल बिल्कुल, जिस प्रकार से इन इस्लाम का वक्फ बोर्ड है, और वक्फ बोर्ड नहीं होना चाहिए, भारत में वक्फ बोर्ड का क्या काम? वक्फ बोर्ड है तो हमारा सनातन बोर्ड का भी गठन होना चाहिए और भारत से वक्फ बोर्ड का बिल्कुल बर्खास्त होना चाहिए। यह वक्फ बोर्ड हमारे भारत में नहीं चलना चाहिए।
क्या लग रहा है अब वक्फ बोर्ड की तरफ से गुंडागर्दी की जा रही है? बीते दिनों देश की संसद पे भी उन्होंने अपना दावा ठोक दिया है।
बिल्कुल बिल्कुल, वक्फ बोर्ड आंख पर पट्टी बांध कर कहती है कि संसद हमारा, भारत हमारा, भारत के बच्चे हमारे और भारत का जितना भूमि है सब हमारे, तो हम कहाँ चले गए? पाकिस्तान किसका है? तुम्हारे बाप का है। पाकिस्तान क्यों नहीं जाते? पाकिस्तान पर आप अधिकार नहीं जमाते, मात्र भारत पर, क्योंकि हम दयाशील हैं, हम सहिष्णुता हैं, हम भावुक हैं, इसलिए वो लोग हम पर विधर्मी, हम पर वक्फ बोर्ड का गैर इस्तेमाल करके गलत इस तरीके से हमें अपने ही जमीन से भगाया जाता है। इसलिए सनातन धर्म का बोर्ड गठन होना चाहिए जिस पर जिससे कि हम आगे बढ़ें।
जी बताइए, क्या कहेंगे?
मेरा नाम यश सनातनी है, मैं डासना शक्तिपीठ से हूँ, धर्मगुरु यति नरसिंह के शिष्य है। मैं हिंदू से कहना चाहता हूँ, हिंदू तुम्हें यह समझना होगा कि कोई कौन तुम्हारे भला करना चाहता है और कौन तुम्हारा बुरा करना चाहता है। ये जो तुम सेकुलर की मानसिकता पाल रहे हो ना, ये सेकुलर की मानसिकता तुम्हें मिटा के रख देगी। अगर तुम कहते हो कि सब धर्म एक संभव, तो ये मुसलमान जब इस देश के अंदर आए थे तब इन्होंने यहाँ के मंदिर क्यों तोड़े? अगर इनको यह सब धर्म एक समान लगता तो इन्होंने यहाँ के मंदिर क्यों तोड़े? आज अरब के अंदर इनके जो मुस्लिम धार्मिक स्थल है वहाँ पर हिंदू का प्रवेश वर्जित है, मगर हमारे धार्मिक स्थलों पर ये लोग नाम छुपा कर आते हैं, हमारी बहन बेटी को लव जिहाद का शिकार बनाते हैं। ये सब केवल इनकी मंशा है कि हिंदू समाज के अंदर ये अपना इस्लामिक शासन कायम करना चाहते हैं। और बात करते हैं हम जातिवाद पे, ये कुछ लोग हमें जाति में बांटने का काम कर रहे हैं। ये जातिवाद हमारे सनातन धर्म के लिए एक विष वाले भोजन के समान है। जातिवाद हमें मिटाने का काम कर रही है, हमें जातिवाद में नहीं बटना, हमें एक होकर रहना है। हम सब सनातनी है, हम सब सनातन धर्म के अंश है। हर हर
क्या लग रहा है सर, इस धर्म संसद से इस धर्म संसद से कुछ हल निकलेगा, हिंदू एकजुट होगा?
निकलेगा क्यों नहीं निकलेगा? निकलेगा, इसका हल निकलेगा। जब एक रहेंगे तो निकलेगा, नहीं तो नहीं निकलेगा।
तो क्या इस धर्म संसद से हिंदू एक हो जाएंगे?
होंगे होंगे क्यों नहीं होंगे। अभी तक ये बीड़ा किसी ने नहीं उठाया था, अब उठाया है, अब उठाया है तो एक रहेंगे।
अगर हिंदू एक
सेफ है, हिंदू एक है, नेक है, सेफ है। अब हिंदुओं ने ठाना है कि वक्फ बोर्ड की तर्ज पर सनातन बोर्ड धर्म का भी स्थापना हो, गठन हो और अपने धर्म की रक्षा के लिए ये खुद कार्य करेगा। अपने मंदिरों की सुरक्षा के लिए सनातन बोर्ड खुद कार्य करेगा।
बोर्ड की आवश्यकता देश में इस वक्त वाकई है।
है,
हाँ जी, मैं एक चीज मैं एक चीज जरूर बोलना चाहूंगा इस माध्यम से। मैं सबसे पहले तो यहाँ बोल रहे हैं कि मुसलमानों की गलती है, मुसलमानों की कोई गलती नहीं है। मैं हिंदू हूँ, मैं पहले जाट था, अब मैं कट्टर हिंदू हूँ। मैं क्यों? आपने देखा होगा एक महीने पहले वक्फ बोर्ड की मीटिंग हुई इंदिरा गांधी इंदिरा गांधी स्टेडियम में दिल्ली के अंदर, ग्यारह लाख मुसलमान इकट्ठे थे, ग्यारह लाख ग्यारह लाख मुसलमान। आज की डेट में देख लो, यहाँ पांच हजार हिंदू नहीं है, कहाँ से इकट्ठे होंगे बताओ? ये तो कहाँ से आएंगे जब हम अयोध्या हार गए। मोदी, ये तो ये शुक्र है मोदी और Yogi का, मैं किसी पार्टी को नहीं मानता, अपने धर्म को मानता हूँ। ये तो Yogi बाबा का है तो जी रहे हैं ना, से तो मुसलमान माँ बहन को घर से उठा ले जाते।
हाँ।
ठीक है, मैं बता रहा हूँ आपको। मैं
अयोध्या में, एक मिनट भाई साहब, एक मिनट। अयोध्या में जिस दिन राम मंदिर, रामलला का प्राण प्रतिष्ठा होता है, उस आयोजन पे लोग कहते हैं ये बीजेपी का आयोजन है, हम नहीं जाएंगे। क्या अब राजनीतिक पार्टियों में हिंदू बट गया है?
भाई हिंदू बिल्कुल बताऊँ, मैं बता रहा हूँ आपको। मैं बोलता हूँ, मैं अपने ग्रुप में बैठता हूँ, मैं हमारे भाई इतना ग्रुप है ना, हमारे लोग बोलता है मैं गुज्जर हूँ, मैं जाट हूँ, मैं बनिया हूँ, मैं ब्राह्मण हूँ, मैं ये हूँ। मैं मुसलमान से पूछूंगा ना, नहीं बोलेगा मैं ये सुन्नी हूँ, बोलेगा मैं मुसलमान हूँ भाई, तो भी पहन रखता है। हमारे आजकल के नौजवानों को फोनों से फुर्सत नहीं है, हाथ में कलावा बांधते दिक्कत हो जाती है, घड़ियाँ पहन लेंगे, दुनिया भर की चीजें पहन लेंगे, टीका लगाने में मैं भाई फाइव स्टार होटल में काम करता हूँ, लीला पैलेस में मैं काम करता हूँ, वहाँ पे टीका लगाना अलाउड नहीं है। वही कोई मुसलमानी लेडी जो होती है ना, औरत जो काम करती है, वो बुर्का पहन के काम कर सकती है, हम अलाउड क्यों नहीं है?
स्टार होटल में टीका लगाना अलाउ नहीं है दिल्ली में।
अलाउड नहीं है, मैं बता रहा हूँ, वो खुला बोल रहा हूँ।
दिल्ली में
दिल्ली के अंदर, दिल्ली के अंदर, सेंट्रल दिल्ली के अंदर टीका लगाना अलाउड नहीं है। मैनेजर बोलते पीछे हटा के कोई डांट देगा तेरे को। यही मुसलमान लड़की हिजाब पहन के काम कर सकती है होटलों में, क्यों? एक बार बताओ, हिंदू एक नहीं है, मैं एक बात बोलूंगा, मुसलमानों की कोई गलती नहीं है, मुसलमान अपनी जगह बिल्कुल सही है, हिंदू हिंदू एक नहीं है, नहीं होएगा, नहीं होएगा, मैं
कैसे एकजुट होगा कि क्या करेंगे,
हिंदू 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 अगर जातिवाद समाप्त करेगा तभी होगा।
बताता हूँ कैसे होएगा।
अगर हिंदुओं में जा, हिंदू अगर जाति बढ़ता रहा तो एक कश्मीरी
कैसे होगा?
भैया जब एक समरसता एक समरसता तब आती है सर, एक जैसी शिक्षा होनी चाहिए, एक जैसा एक देश एक विधान होना चाहिए, एक समरसता तब आती है हिंदुओं में, तब आएगी। हमारा गुरुकुल खुलना चाहिए भारत देश में, हर जिले में हर तहसील में गुरुकुल शिक्षा होगी, सबकी सोच एक होगी,
विचारधारा सही होगी।
भारत के जितने भी भारत के जितने भी बड़े मंदिर हैं जिस पर करोड़ों रुपए का चढ़ावा आता है, जो कि सरकार के नियंत्रण में है, यह सरकारी नियंत्रण से मुक्त हो और सनातन बोर्ड गठन के तत्वाधान में यह मंदिर संचालन हो, जिसके चढ़ावे से प्रत्येक मंदिर पर गुरुकुल शिक्षा पद्धति प्रारंभ की जाए।
विचारधारा सही होगी।
जब गुरुकुल शिक्षा होगा, हम बिहार जाते हैं बिहारी बोलते हैं, बंगाल जाते हैं बंगाली बोलते हैं, नेपाल जाते हैं नेपाली बोलते हैं, लेकिन भारत जब कोई विदेशी आता है तो भारत की भाषा क्या है? अंग्रेजी। क्या हमारी भाषा अंग्रेजी है? लेकिन अगर हम भारतीय संस्कृत बोलते तो विदेशी भी लोग कहते अगर संस्कृत सुनना है तो भारत जाओ, लेकिन भारत का कोई अपना भाषा ही नहीं है, कोई शब्द ही नहीं है। इसलिए गुरुकुल पद्धति अति आवश्यक है। और जो कह कहते हैं ना हिंदू एक नहीं है, हिंदू एक है, क्योंकि तीन प्रकार के वंशज हैं। एक है मंत्रा का वंशज, जिस मंत्रा ने भगवान राम को वनवास करा दिया था, तो मंत्रा के वनवास वंशज अयोध्या में है, जिन्होंने राम को वनवास कराया। एक मंत्रा के वंशज, एक दशरथ के वंशज, एक क्षत्रिय वंशज, जिन्होंने राम को हृदय में बसा रखा है। इसलिए मंत्रा के वंशजों को नहीं कह सकते। लेकिन हम एक हैं और एक रहेंगे, जातिवाद में नहीं बटना, सनातन के प्रति हम समर्पण है। हर हर महादेव।
तो आपने देखा, यहाँ देखा और सुना किस तरीके से सनातन धर्म बोर्ड बनाने की मांग यहाँ सनातनी कर रहे हैं, जो इस वक्त यहाँ पे धर्म संसद लगा है दिल्ली में devkinandan thakur ji के नेतृत्व में। फिलहाल N M F news के इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।